नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का Study Point Azamgarh में स्वागत है। दोस्तों, आज हम आप लोगों को महत्वपूर्ण सूचना बताने वाले हैं आयोग की तरफ से। आखिर आयोग क्या क्या खेल खेलता है हम लोगों के साथ, उसी के बारे में बताएंगे। लेकिन इससे पहले हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि हमारी वीडियो जो है आप लोगों तक हमेशा बराबर पहुंचती रहे। तो जैसे आप लोगों को पता है कि जो लेखपाल है इस समय उसका रिजल्ट आया हुआ है, जो आठ हज़ार पचासी के आसपास पोस्ट है। अब डीवी के लिए बुलाया जाएगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए लोगों को बुलाया जाएगा। और जैसे पता है आप लोगों को, जो वीडियो री एग्जाम यानी दो हज़ार अठारह की जो वैकेंसी रुकी हुई थी उसका भी छब्बीस और सत्ताईस जून को जो है एग्जाम का डेट आया हुआ है। तो ऐसी कंडीशन में अब आयोग यहाँ पे क्या दिक्कत करेगा हम लोगों के लिए, आखिर वो कौन सा खेल खेलेगा, उसी के बारे में हम बताएंगे आप लोगों को। तो जैसे आप लोग देख रहे हैं कि लेखपाल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है और जल्द ही, अभी तो हालांकि इसकी कोई डेट की घोषणा नहीं की गई है, लेकिन जल्द ही इसको इसके लिए बुलाया जाएगा आप लोगों के लिए। लेकिन आप लोगों को पता है कि छब्बीस और सत्ताईस जून को लेखपाल का भी मतलब वीडियो री एग्जाम का भी पेपर है। अब ऐसे में दोनों जगह कैंडिडेट जो हैं वो टकराएंगे। निश्चित है कि कोई वीडियो री एग्जाम का पेपर देगा जिसका लेखपाल में डीबी के लिए बुलाया गया है। तो ऐसे में आयोग दोनों वैकेंसियों को साथ साथ लेके चलने की कोशिश कर रहा है ताकि कुछ सीटें जो होंगे वो अंत में खाली रह जाएं। इससे एक गरीब का बच्चा क्या हो जाता है, बाहर हो जाता है। अब इसको ये करना चाहिए था कि जो जून जून में पेपर ये कराने वाले हैं इनको कर देना चाहिए था अगस्त या सितंबर में कर देना चाहिए था। बच्चे मान भी जाते, ज़्यादा प्रोटेस्ट नहीं करते, क्योंकि इनको ये चाहिए था कि ये लेखपाल का जो डीवी के लिए बुलाया गया है उसके बाद एक मेरिट निकाल करके इन लोगों को पूरी तरीके से सिलेक्शन दे दिया जाए, यानी ट्रेनिंग भेज दिया जाए, ताकि ये बच्चे जो हैं वीडियो री एग्जाम के री एग्जाम का जो परीक्षा होगा उसमें न बैठ पाए। लेकिन ऐसा है कि जो ये डीवी के लिए बुलाए गए हैं ये भी स्टूडेंट जा कर के वीडियो मतलब री एग्जाम में जा कर के बैठेंगे। तो ऐसे में ये होगा कि जब इसमें बैठेंगे, यहाँ हो सकता है उन्हें बाद में नौकरी मिल जाएगी, तो यहाँ की वो सीटें क्या हो जाएंगी, खाली रह जाएंगी। तो ये आयोग की सबसे बड़ी लापरवाही होती है। यही महत्वपूर्ण बात हम आप लोगों को बताने के लिए हैं। तो हम लोगों को ऐसी कंडीशन में तैयार रहना होगा और प्रोटेस्ट या अपने माध्यम से उन लोगों के कानों तक किसी तरह खबर पहुंचानी होगी कि ये जो हो रहा है ये एक गरीब के बच्चे के साथ बहुत अन्याय हो रहा है। आ, आपको पहले इसका लेखपाल का डीबी का यानी पूरी इसकी तरह से चयन प्रक्रिया को पूरी कर लीजिए ताकि ये बच्चे अपनी नौकरी करें और उसके बाद वीडियो री एग्जाम का री एग्जाम की परीक्षा हो, जिससे मेन बच्चे बैठें, यानी ये लेखपाल वाले बच्चे इसमें तक नहीं जाएंगे। और ऐसे में जो भी इसकी सीट निकलेगी, जो भी सीट है वो उसमें बच्चे पूरे के पूरे भरे जाएं। लेकिन ऐसा आयोग करेगा नहीं, वो अपना मनमानी ही करता है, अपना ही खेल खेलता है। अब आप लोग सोच लीजिए कि दो हज़ार अठारह का ये पेपर हुआ था, रिजल्ट भी आ गया था, सब कुछ हो गया था, फिर हाई कोर्ट ने रोक लगाई और उसके बाद देखिए अब जा कर के फिर से एग्जाम हो रहा है। तो कितना बड़ी लापरवाही है। अब उसके लिए हम लोगों को तैयार रहना होगा कि फिर से आयोग ऐसी कोई गलती न करे, प्रोटेस्ट करना पड़ेगा, उसको जगाना पड़ेगा। आगे क्या होगी हम उसके लिए ज़रूर वीडियो लेकर के आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।